नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही बेहतरीन और इंटरेस्टिंग सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित हैं। मामला है नॉर्थ कोरिया के तानाशाह राष्ट्राध्यक्ष जिनका नाम है किम जोंग उन। वो मुलाकात करते हैं रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से और मुलाकात इतनी बेहतरीन कि अपनी एक लग्जरी ट्रेन से रसिया पहुंचते हैं किम जॉन। लगभग चार साल के बाद इनकी ये पहली कोई यात्रा होती है और यात्रा इतनी महत्वपूर्ण कि पुतिन खुद उनके स्वागत में, सम्मान में उतर कर जाते हैं, बेहतरीन सम्मान दिया जाता है। एक तरफ जहां भारत के अंदर जी ट्वेंटी की बैठक में तमाम दुनिया के बड़े देशों के राष्ट्राध्यक्ष, चाहे अमेरिका के जो बाइडन हो, चाहे ऋषि सुनक हो यूके के, या फिर कोई अन्य राष्ट्राध्यक्ष बड़े देश का हो, सब के सब भारत के अंदर अहिंसा के पुजारी महात्मा गांधी जी को अपनी श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे थे। वहीं दूसरी ओर दुनिया में कहीं पर आतंक फैलाने या फिर कहें कि दुनिया में अशांति फैलाने की चर्चाएं चल रही थीं। अब ये अशांति फैलाने की चर्चाएं कहाँ चल रही थीं, तो ये तस्वीर जो आपके सामने है ये अपने आप में बहुत कुछ बयां कर देती है। एक तरफ है नॉर्थ कोरिया के तानाशाह, घोषित तानाशाह हैं, और दूसरी तरफ पुतिन साहब जो हैं, इनको भी दुनिया कहीं ना कहीं तानाशाह बुलाने लगी है। और इन दोनों की मुलाकात क्यों इतनी अहम है, आज के सेशन में हम जानेंगे। Kim meets Putin promises North Korea's full support. Kim जो है मिलते हैं पुतिन से और नॉर्थ कोरिया की पूरी सपोर्ट रसिया के लिए बताते हैं। और किसके लिए बताते हैं, कहा जाता है कि रसिया का जो पवित्र युद्ध है उसमें नॉर्थ कोरिया पूरी तरह से रूस के साथ है। Kim Jong UN in Russia, Kim Jong Un in Russia, inside North Korea's leaders bullet proof luxurious train. क्या है इनकी ट्रेन के अंदर जो इतनी बेहतरीन ट्रेन से ये गए हैं? असल में आप अब तक समझ चुके होंगे कि क्यों ये मुलाकात हुई है। कारण है रसिया और यूक्रेन के बीच में चल रहा युद्ध। लगभग डेढ़ साल से ज़्यादा समय इस युद्ध को हो चुका है। एक तरफ है यूक्रेन, यूक्रेन के समर्थन में कहें अमेरिका के जितने भी सहयोगी देश हैं, कोई एफ सिक्सटीन फाइटर जेट देता है, कोई पैट्रियट मिसाइल सिस्टम देता है, कोई अन्य ड्रोन देता है। तो यूक्रेन को मदद करने के लिए तमाम देश अमेरिका के सहयोगी मौजूद हैं। वहीं दूसरी तरफ खड़े हुए हैं पुतिन साहब, यानी कि रसिया। अब रसिया के साथ समस्या क्या है कि कोई देश इनका खुलकर समर्थन अभी तक नहीं कर रहा है। जितना भी युद्ध लड़ा जा रहा है वो अपने गोला बारूद वेपन्स से ही लड़ा जा रहा है। लेकिन कितना भी वेपन रसिया ने अपने साथ इकट्ठा किया हो, लेकिन एक दिन सब कुछ खत्म होना है। जितने भी गोले हैं उनके अंदर बारूद खत्म होनी है, मिसाइलों की कमी कहीं ना कहीं खलनी है।
इसी के चलते जो नॉर्थ कोरिया है, नॉर्थ कोरिया के पास जो मिसाइल्स हैं वो दुनिया में बेहतरीन मिसाइल्स बनाकर रखी हैं। पूरा अमेरिका इसकी मिसाइल की जद में आता है। इसी के चलते रसिया ने नॉर्थ कोरिया की तरफ देखा है। हालांकि भारत से अगर ब्रह्मोस मांगी जाती है रसिया के द्वारा तो इंडिया ने भी कह रहा है, कह रखा है कि हम आपको ब्रह्मोस दे देंगे। व्यापार के अंदर भारत जो है इस युद्ध में कहीं भी ना रूस के साथ है, ना अमेरिका के, या कहें कि ना यूक्रेन के साथ है। इंडिया जो है इस युद्ध के अंदर फिलहाल अपने ही साथ है। अपने साथ कैसे? अपने हितों की रक्षा के लिए भारत लगातार प्रयास कर रहा है। अब बात जब आती है रसिया और you north Korea को लेकर, और ब्रह्मोस जो हमारी मिसाइल है वो थोड़ी सी महंगी भी मिसाइल है। असल में कहा जाता है कि नॉर्थ कोरिया की जो मिसाइल टेक्नोलॉजी है उसमें रसिया ने ही इनकी हेल्प की है नॉर्थ कोरिया की, और अब रसिया इन्हीं की मिसाइल्स की ओर देख रहा है। न्यूक्लियर थ्रेट की अगर बात करें तो अमेरिका का अलास्का कहें या फिर पूरा का पूरा अमेरिका नॉर्थ कोरिया की मिसाइल्स की जद में आता है और मिलने का मुख्य उद्देश्य यही है। नॉर्थ कोरिया के तानाशाह किम जॉन उन मंगलवार को रूस पहुंचे। पहले की तरह किम ने नॉर्थ कोरिया से रूस का सफर अपनी लग्जरी ट्रेन से किया। उनकी मुलाकात रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से हुई। दुनिया की नज़रें पुतिन और किम की मुलाकात पर तो थी ही, साथ ही साथ हर कोई किम की ट्रेन को भी देखना चाहता था और इसके बारे में जानना भी चाहता था। न्यूयॉर्क टाइम्स और न्यूयॉर्क पोस्ट ने इस ट्रेन के बारे में खास जानकारी दी है, जिसको कि आज के सेशन में हम आपके साथ साझा भी करने वाले हैं। कुछ इस प्रकार की ये ट्रेन दिखाई देती है सोशल मीडिया के ऊपर। आपको इस ट्रेन का एक वीडियो भी जारी होते हुए दिखाई देगा। साथ में जब इनकी ट्रेन पहुंचती है रेलवे स्टेशन के ऊपर तो गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाता है। एक और रूस के जो सैनिक हैं वो किम जॉन उनको रिसीव करते दिखाई देते हैं, ग्रांड वेलकम किया जाता है। आपने तमाम एयरपोर्ट्स वगैरह के ऊपर जो गार्ड ऑफ ऑनर है वो ज़रूर देखा होगा, लेकिन रेलवे स्टेशन पर पहली बार आपने ऐसा नज़ारा कहीं देखा होगा। इसे क्रेजी ट्रेन कहा जाता है। रूस के पूर्व मिलिट्री कमांडर पोलिवोत्स्की जो हुआ करते थे और पूर्व डिप्लोमेट हुआ करते जियोर्जी तोलोराया, ये दोनों नाम ऐसे हैं जिन्होंने 2011 में इस ट्रेन में सफ़र किया। हालांकि तब से अब तक इसमें काफ़ी बदलाव हो चुके हैं, बावजूद इसके कम से कम इसमें मौजूद तमाम ऐशो आराम की झलक तो इन लोगों के जरिए मिल ही जाती है। दोनों ने न्यूयॉर्क टाइम्स को दिए इंटरव्यू में इस लग्जरी ट्रेन से जुड़ी रोचक जानकारियां साझा की हैं। तोलोराया के मुताबिक यह कोई आम ट्रेन नहीं बल्कि क्रेजी ट्रेन है। इसके बारे में कुछ हम जानते हैं तो कुछ ऐसा भी है जो हमारी नॉलेज में नहीं है। उनके पिता के ज़माने से ये सुविधा नॉर्थ कोरिया के तानाशाह परिवार के पास मौजूद है, यानी कि जो किम जॉन हैं उनके पिता या कहें उनके दादाजी के ज़माने से ही ये सारी सुविधाएं मौजूद हैं। इस ट्रेन की स्पीड किसी वक्त उनचास किलोमीटर प्रति घंटा हुआ करती थी, अब यह करीब 60 किलोमीटर प्रति घंटा है। इंटीरियर मैरून कलर और लकड़ियों से किया गया है। इसमें कई bedroom, satellite phone, flat TV screen नजर आते हैं। सिक्योरिटी के लिए 100 कमांडो रहते हैं। इन्हें किसी तरह के फ़ोन रखने की इजाज़त नहीं होती है। किम जोन की प्राइवेट ट्रेन, ट्रेन का नाम क्या है? तो ट्रेन का नाम है ताई यांगहो। उसका उपनाम या कहें तो इसको कहा जाता है ये एक चलता फिरता किला है। टॉप स्पीड इसकी उनसठ क्या कहें साठ किलोमीटर प्रति घंटा। सुरक्षा के बंदोबस्त की बात करें तो इसके अंदर एडवांस रडार सिस्टम लगा है। खिड़की और दरवाजे पूरी तरह से बुलेट प्रूफ हैं। फ्लोर और दीवारें धमाके से सुरक्षित हैं, यानी कि ऊपर से यदि बम गिरता है तब भी कुछ नहीं होगा, नीचे से यदि ब्लास्ट होता है फिर भी कुछ नहीं होगा। इतनी ट्रैक की जांच के लिए एडवांस सिक्योरिटी ट्रेन, यानी कि इनकी जो ट्रेन चलती है उसके आगे आगे एक और सिक्योरिटी ट्रेन इनके लिए चलती है। ट्रेन के अंदर reception hall, restaurant, dining room, conference room, medical room, personal bedroom, satellite TV और फोन जैसी सुविधाएं हैं। अब ट्रेन क्या नॉर्थ कोरिया का बॉर्डर रसिया के साथ साझा होता है जिससे कि ये ट्रेन से गए हैं? तो जी हाँ, जब आप मैप पर नज़र डालते हैं तो नॉर्थ कोरिया का मोस्टली बॉर्डर आपको चाइना के साथ कनेक्टेड दिखाई देता है। लेकिन ये जो जगह आपको दिखाई देती है कोरिया रसिया फ्रेंडशिप ब्रिज नाम का एक ब्रिज बना है, जिसमें कि एक छोटा सा बॉर्डर नॉर्थ कोरिया और रसिया के बीच में साझा किया जाता है और इसी का प्रयोग फिलहाल किया गया है इस यात्रा के लिए। Inside North Korea's armoured super train, इसको नॉर्थ कोरिया की सुपर ट्रेन बोला जाता है, with pathetic 37 metre per hour top speed. मतलब इसकी स्पीड जो है वो कुछ खास नहीं है। साढ़े तीन चार दिन की यात्रा का आनंद उठाते हुए किम जॉन अपनी यात्रा पर निकलते हैं। बीबीसी के मुताबिक किम जॉन उन की बख्तरबंद ट्रेन में 20 बुलेट प्रूफ गाड़ियां भी हैं। इससे ट्रेन और भारी होती है। असल में जब कोई भी किसी देश का राष्ट्राध्यक्ष, या बात कहें हम जो बाइडन की, अमेरिका के जो राष्ट्राध्यक्ष हैं वो अपनी एयरफोर्स वन के साथ पूरा लवाजमे के साथ ट्रेवल करते हैं। उनका जो जहाज है वो भी अपनी जहाज के अंदर 20-30 लग्जरी गाड़ियां लेकर सफ़र करते हैं। उसी प्रकार से जहाज की तर्ज पर ही किम जॉन उनकी ये जो ट्रेन है वो दिखाई देती है। इसका असर इसकी स्पीड पर भी पड़ता है। उनसठ किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ज़्यादा तेज़ ये ट्रेन नहीं चल पाती है। इस ट्रेन को उन्नीस सौ उनचास में किम के दादा किम जॉन उन जो वर्तमान में हैं उनके दादा हुआ करते थे, किम इल संग उनका नाम था। उनको रूस के एक पुराने नेता हुआ करते थे स्टालिन। स्टालिन ने इनके दादाजी को ये ट्रेन गिफ्ट की थी। ये कई डिब्बों वाली इंटरकनेक्टेड ट्रेन है। जब भी किम उत्तर कोरिया या चीन की यात्रा करते हैं तो उनका सारा लाभ लश्कर इसी ट्रेन में उनके साथ होता है। हालांकि इस ट्रेन को लेकर ज़्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं है। इस ट्रेन में ट्रैवल कर चुके पुराने अधिकारियों के मुताबिक ट्रेन में एक कॉन्फ्रेंस रूम भी है जिस जहां किम जोंग उन काम कर सकते हैं। एन के न्यूज़ ने रूसी विदेश मंत्रालय के अधिकारी के हवाले से बताया है कि ट्रेन में फ्रेंच वाइन केस हैं, साथ ही खाने के लिए जिंदा लॉबस्टर जो हैं वो भी रखे जाते हैं। यात्रा किस प्रकार से होती है वो आप देख सकते हैं। Kim Jong Un taking laborious 3.5 day, साढ़े तीन दिन का सफ़र जो इनके द्वारा किया गया और आराम से पहुंचते हैं। ट्रेन के अंदर का जो दृश्य है वो आप देखते हैं, अपने ऑफिस के स्टाफ के पूरे स्टाफ के साथ ही सफ़र करते हैं। साथ में इनकी जो बहन है वो भी दिखाई देती हैं। कहा जाता है कि किम जॉन की जो बहन है वो उनके काफ़ी करीब हैं और नॉर्थ कोरिया के अंदर इनके बाद नंबर टू पर यदि किसी को माना जाता है तो इनकी सिस्टर को ही माना जाता है। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने नॉर्थ कोरिया के तानाशाह किम जॉन से मुलाकात की। दोनों नेताओं के बीच द्विपक्षीय और डेलीगेशन लेवल की बैठक भी हुई। पुतिन ने तानाशाह के सम्मान में स्टेट डिनर जो है वो होस्ट किया था। दोनों नेताओं ने रूस नॉर्थ कोरिया के बीच रिश्ते को मजबूत करने पर टोस्ट किया। किम जोंग ने कहा कि बुराई के खिलाफ अपने मिलिट्री ऑपरेशन में रूस की निश्चित तौर पर जीत होगी। आप इस बेहतरीन नज़ारे को देख सकते हैं जहां पुतिन खुद खड़े होकर दुआ करते हैं, साथ में कस्में खाते हैं कि हम और नॉर्थ कोरिया एक साथ हमेशा रहेंगे। साथ में नॉर्थ कोरिया के तानाशाह के द्वारा भी आश्वासन दिया जाता है, I am sure that this visit will be an important opportunity to further strengthen our bilateral relation, कि हमारे जो द्विपक्षीय संबंध हैं वो काफ़ी बेहतरीन होने वाले हैं। साथ में इनके द्वारा भी पुतिन साहब की गुड हेल्थ के लिए कि आप जो है हमेशा स्वस्थ रहें, इसके लिए टॉस किया जाता है और दुआएं की जाती हैं। पुतिन के साथ करीब पाँच घंटे बिताने के बाद किम जोन वोस्तोचन कॉस्मोड्रोम के लिए रवाना हो गए। अब ये वोस्तोचन कॉस्मोड्रोम क्या है इसको भी हम जानेंगे। इससे पहले रूसी पास स्पेसपोर्ट वोस्तोवो कॉस्मोड्रोम में पुतिन ने किम का स्वागत किया। ये स्पेस सेंटर रूस के पूर्वी आमूर क्षेत्र में है। अब यहाँ से कहानी शुरू होती है कि इनके द्वारा या कहें कि नॉर्थ कोरिया के द्वारा पुतिन को या फिर कहें कि रूस को weapons दिए जाएंगे, मिसाइल्स दी जाएंगी। क्या फ्री ऑफ कॉस्ट मिसाइल दे दी जाएंगी? बदले में क्या चाहते हैं? तो बदले में जो ये चाहते हैं तो बदले में इनको दिखाए गए हैं सपने। सपने दिखाए गए हैं रूस के द्वारा। कैसे सपने? सपने दिखाए गए हैं स्पेस सेंटर के, यानी कि स्पेस के अंदर जो सैटेलाइट छोड़ी जाती हैं उनमें रूस मदद करने वाला है नॉर्थ कोरिया की। किम जोन ने कहा रूस के साथ बेहतर रिश्ते हमारी प्राथमिकता हैं। रूस अपने संप्रभुता और देश की रक्षा के लिए जंग लड़ रहा है। हम साम्राज्यवाद के खिलाफ इस लड़ाई में हमेशा रूस के साथ थे और रहेंगे।
इससे पहले किम जोंग ने स्पेस सेंटर में लॉन्च फैसिलिटीज का जायजा लिया। क्रेमलिन के प्रवक्ता दिमित्री पेस्कोव ने बताया, दोनों नेताओं के बीच मिलिट्री कोऑपरेशन को लेकर भी चर्चा हुई। तस्वीर के अंदर आप देख सकते हैं नॉर्थ कोरिया के किम जो हैं वो पुतिन के साथ मिलकर रॉकेट्स का रिव्यू करते हैं। मिसाइल्स तो नॉर्थ कोरिया ने काफ़ी बना ली हैं, लेकिन अब नॉर्थ कोरिया चाहता है कि सैटेलाइट के क्षेत्र में भी अपने काम को आगे बढ़ाए। अब ये सैटेलाइट का जो काम है वो इतना ज़रूरी आखिर क्यों है? तो असल में हम उदाहरण लेते हैं इंडिया का। इंडिया और पाकिस्तान का एक बार युद्ध हुआ था जिसको आप कारगिल वार के नाम से जानते हैं। जो दुश्मन था वो ऊंची पहाड़ियों के ऊपर अपनी जगह पहले ही ले चुका था। भारत के सैनिक नीचे से ऊपर पहाड़ पर चढ़ने में मशक्कत करते थे। जब चढ़ते थे तो इनके ऊपर भारी मात्रा में गोला बारूद डाल दिया जाता था और भारत के सैनिकों को अपनी जान गंवानी पड़ती थी। काफ़ी सारे सैनिक उस समय शहीद हुए थे। उस समय भारत देखता है अमेरिका की ओर। 1999 में अमेरिका से मदद के लिए भारत के द्वारा कहा जाता है, क्योंकि अमेरिका ने ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम जीपीएस अपना बना रखा था। जीपीएस की मदद से जो पहाड़ के ऊपर पाकिस्तानी सैनिक छुपे हुए थे उनकी लोकेशन जानने के लिए भारत ने अमेरिका से मदद मांगी, लेकिन अमेरिका ने मना कर दिया। अमेरिका ने भारत की मदद नहीं की। यदि अमेरिका भारत की मदद कर देता तो भारत एक जगह बैठकर मिसाइल से हमले करने के बाद पाकिस्तानी सैनिकों को धूल चटा सकता था। जब अमेरिका से मदद नहीं मिली तब भारत प्रेरणा लेता है, अपनी एक कमी कमी जो है उससे सीखा जाता है और I R N S S Indian regional navigation satellite system, यानी कि जैसा जीपीएस सिस्टम है वैसा ही इंडिया के द्वारा अपना खुद का जीपीएस बना लिया जाता है। नाम दिया जाता है इसको N A V I C, NavIC navigate with Indian constellations. तो ये जो हमारी प्रेरणा थी अपना खुद का जीपीएस बनाने की या फिर I R N S S बनाने की, वो मिली थी इसी युद्ध से। तो सैटेलाइट कितनी ज़रूरी है आज के इस युग में, ये समझता है नॉर्थ कोरिया और अपने साथ इस क्षमता को विकसित करना चाहता है। पुतिन साहब बोलते हैं कि आपसे मिलकर खुशी हुई। सैटेलाइट रॉकेट लॉन्चिंग में नॉर्थ कोरिया की मदद करने के लिए करने के से जुड़े एक सवाल पर पुतिन ने कहा, हम इसी वजह से स्पेस सेंटर में मिल रहे हैं। नॉर्थ कोरिया के लीडर रॉकेट कंस्ट्रक्शन तकनीक में दिलचस्पी रखते हैं। हमारे पास बहुत समय है और हम हर मुद्दे पर बातचीत करेंगे। पुतिन ने कहा, मुझे आपसे मिलकर खुशी हुई। इसके जवाब में किम जोंग ने पुतिन को व्यस्त शेड्यूल से समय निकालने के लिए धन्यवाद दिया। किम के साथ उनकी बहन किम यो जोंग भी रूस के दौरे पर आए हैं। आखिरी बार दोनों नेताओं की चार साल पहले 2019 में मुलाकात हुई थी। Kim Jong Un and Putin meets hours after North Korea missile launch, यानी कि इनकी जो मुलाकात होती है उससे पहले भी नॉर्थ कोरिया एक मिसाइल अपनी दाग कर आया हुआ था। किन वजहों से हो रही है पुतिन और किम जोंग की मुलाकात? एक वजह हमने देख ली जो कि है स्पेस क्षेत्र के अंदर सैटेलाइट का जो क्षेत्र है उसके अंदर हाथ आजमाना।
बीबीसी के मुताबिक नॉर्थ कोरिया के पास लाखों की संख्या में आर्टिलरी सेल और रॉकेट हैं जो उनके सालों लग लगा, जो उन्होंने सालों लगाकर बनाए हैं। हालाँकि कोई जंग नहीं होने की वजह से इनका इस्तेमाल नहीं किया गया है। इससे नॉर्थ कोरिया का जो पैसा है वो कहीं ना कहीं इस्तेमाल में आ जाएगा। जो मिसाइल बना रखी हैं वो ख़राब होने से पहले ही कहीं इस्तेमाल हो जाएंगी। न्यूज़ आप तमाम न्यूज़पेपर्स में देखते हैं। 2022 में आपने ये खबर देखी, Russia is buying North Korean artillery. रूस जो है नॉर्थ कोरिया की आर्टिलरी खरीद रहा है। Russia is trying to buy weapons from North Korea. Russia जो है लगातार नॉर्थ कोरिया से वेपन्स खरीदने की तैयारी में है। Russia seeking weapons from North Korea, और इसी के बदले में ये सारी जो खबरें हैं, इसी के बदले में नॉर्थ कोरिया को अमेरिका जैसे देशों से लगातार धमकी मिलती है। North Korea will pay a price की इसकी कीमत नॉर्थ कोरिया को चुकानी होगी। US says North Korea will pay a price for any weapon की नॉर्थ कोरिया यदि रसिया को कोई वेपन देता है तो इसकी भारी कीमत इनको चुकानी होगी। बावजूद इसके लगभग एक महीना पहले आपसे हमने एक सेशन साझा किया था जिसके अंदर रसिया के डिफेंस मिनिस्टर लगभग एक महीना पहले नॉर्थ कोरिया के अंदर विजिट करते हैं और इनके जो मिसाइल सिस्टम्स हैं उनकी बारीकी से जानकारी लेते हैं। और ये एक महीना पहले की जो विजिट थी उसके अंदर भी आपसे हमने साझा किया था कि कुछ बड़ा होने वाला है, या कहें कि नॉर्थ कोरिया रसिया के जो संबंध हैं वो बहुत जल्द आपको देखने को मिलेंगे। सो आपने खबर देखी, आप देखते हैं चाहे इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल हो चाहे ड्रोन हो, इन सबको खरीदने की चर्चा अब रसिया के द्वारा चल रही है। North Korean missile capable of striking the US most likely a result of cooperation with Russia, कि जो नॉर्थ कोरिया की इतनी बड़ी मारक क्षमता है वो कैसे आई, तो ये आई है रसिया की मदद के बिना ऐसा संभव नहीं हो सकता, ऐसा अमेरिका का खुद का मानना है। अमेरिका के थिंक टैंक के हवाले से ही ये खबर आती है। Estimated range of North Korea missile, North Korea की मिसाइल की यदि आप रेंज की बात करते हैं तो नॉर्थ कोरिया अपने देश में से पूरे अमेरिका को अपनी मिसाइल के जद में ले सकता है। इतनी बड़ी क्षमता इन्होंने विकसित की है और जिसके चलते अमेरिका लगातार डरता है और साथ में आरोप लगाता है रसिया और चाइना के ऊपर कि यूनाइटेड नेशंस के अंदर हमेशा नॉर्थ कोरिया का बचाव इन दोनों देशों के द्वारा कर दिया जाता है। North Korea will pay the price, America लगातार कहता है कि कीमत चुकानी होगी। अब इसके बारे में रसिया का क्या कहना है, रसिया जो है वो वेपन्स खरीदना चाहता है या कहें कि रसिया इस बारे में क्या कहता है, मिसाइल्स या हथियार खरीदने को लेकर जब आरोप लगते हैं रसिया के ऊपर तो रसिया का कहना है West broke agreements by sending ex Soviet arms to Ukraine. जो वेस्ट है पूरा का पूरा अमेरिका और उसके सहयोगी देश हैं, उन्होंने खुद एग्रीमेंट तोड़े हैं। एग्रीमेंट कैसे तोड़े हैं, तो जो सोवियत संघ के समय बने हुए वेपन्स थे वो इन्होंने पकड़ा दिए हैं यूक्रेन को, और उन वेपन्स का यूज यूक्रेन रसिया के खिलाफ आज कर रहा है।
रसिया और क्या देता है नॉर्थ कोरिया को? तो वन के एक हज़ार टन व्हीट फ्लोर यानी गेहूं का आटा दिया जाता है नॉर्थ कोरिया को जून के अंदर, क्योंकि नॉर्थ कोरिया के अंदर खाद्यान्न संकट कहीं ना कहीं उभर कर देखने को हमेशा मिलता है। तो नॉर्थ कोरिया को जो खाद्यान्न है वो प्रदान किया जाता है रूस के द्वारा। और क्या क्या चीज़ें दी जाती हैं? तो अट्ठाईस सौ टन कॉर्न दिया जाता है, 1280 टन ऑफ व्हीट फ्लोर दिया जाता है, बारह सौ छिहत्तर टन व्हीट फ्लोर दिया जाता है। मतलब कई बार इनकी मदद की जा रही है। आपकी क्या राय है कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। पूरा सेशन आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा ऐसी हम उम्मीद करते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने साथियों के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।